हेलो गाइज, मेरा नाम है अर्श और मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके प्यार से चैनल का नाम तो आप लोगों को पता ही होगा। गाइज आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को आज के अपने ट्रेड्स बताने वाला हूं। जो भी आज मैंने ट्रेड्स किए उसका क्या लॉजिक था, उस ट्रेड में मेरे को कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, वो सारी चीज़ें मैं भी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। आज अगर आप देखोगे तो banknifty अप्रॉक्स 791 पॉइंट नीचे की तरफ गया, 1.5% से ज़्यादा। अब ऐसे ट्रेंडिंग मार्केट में जब कभी भी इतना बड़ा गैप डाउन हो जाएगा, उसके बाद मार्केट लगातार नीचे की तरफ जाने वाला है, तो वैसे सिचुएशन में हमें कैसे ट्रेड प्लान करना चाहिए वो मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे सिखाने वाला हूँ। इसको सीखने के बाद ऐसा सिचुएशन फ्यूचर में आप जब कभी भी आएगा तो एग्जैक्टली आप इसी तरीके से अपना ट्रेड प्लान करना, बहुत परफेक्ट ट्रेड आप लोगों को मिलेगा। ठीक है, इसमें क्या प्रॉफिट हुआ वो भी मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे दिखा दूंगा, बट उससे पहले हम लोग पहले लॉजिक समझते हैं कि सबसे पहले मैंने कैसे ट्रेड फाइंड किया। ओके, तो आप देख सकते हो ये banknifty का चार्ट है 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे। आज मैंने टोटल दो ट्रेड किया और दोनों ट्रेड में मेरे को प्रॉफिट हुआ। ठीक है, दोनों ट्रेड में मीन्स मेरे को टारगेट हिट हुआ है। तो सबसे पहला जो मैंने ट्रेड प्लान किया था ना, वो इस जगह पे अपना ट्रेड प्लान किया था, बट यहाँ पे जो मैंने ट्रेड लिया था वो एग्जैक्टली 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे एंट्री लिया था। ठीक है, ये वाला ट्रेड तो हमारा था ही, बट यहाँ पे जो मैंने पुट का ट्रेड लिया था ना, यहाँ पे 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे लिया। अभी देखो यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट 500 से ज्यादा पॉइंट का गैप डाउन हुआ। ठीक है, उसके बाद फर्स्ट कैंडल पे तो कुछ करना नहीं था, मार्केट ऊपर की तरफ गया, फिर मार्केट वापस से नीचे की तरफ आया। अब लगातार मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ आया। ठीक है, तो अब ऐसे सिचुएशन में हम कैसे ट्रेड प्लान करेंगे, जब तक एक छोटा सा रिट्रेसमेंट नहीं आएगा हम यहाँ पे एंट्री नहीं करेंगे। हमेशा हर एक इंपल्स का एक रिट्रेसमेंट आता है, तो हमेशा याद रखना। जैसे कि देखो ये मार्केट नीचे की तरफ आया, इंपल्स, इसका रिट्रेसमेंट ऊपर की तरफ गया, तो हर एक इंपल्स का रिट्रेसमेंट आएगा। ठीक है, जैसे ये इंपल्स आया, इसका एक ऊपर की तरफ रिट्रेसमेंट आया। ठीक, तो ऑलवेज रिमेंबर हर एक इंपल्स का एक रिट्रेसमेंट होता है। अब हम लॉजिक किस लॉजिक पे ट्रेड में एंट्री करते हैं, फिबोनाची के लॉजिक पे एंट्री करते हैं। तो जब तक मुझे कोई फिबोनाची का एक लेवल यहाँ पे नहीं दिखेगा मैं यहाँ पे एंट्री नहीं करूंगा। तो मैं क्या कह रहा था, फर्स्ट एंट्री जो किया था ना वो 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे किया था। तो मैंने क्या किया था, चार्ट को सिंपल सा 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे चेंज किया, क्योंकि हमें तो करना है इंट्राडे ही ना। तो इंट्राडे में जो हमें 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे एक इंपल्स के रिट्रेसमेंट के हिसाब से ट्रेड मिला, वो इस तरीके से ट्रेड था। मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाता हूँ एकदम एग्जैक्टली वो मैं मॉर्निंग में ही लिया था। मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ कि यहाँ पे मैंने ट्रेड में एंट्री किया था। देखो अभी यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो मार्केट में क्या हुआ, यहाँ से लगातार मार्केट नीचे की तरफ आया। अब मैं इसके रिट्रेसमेंट का वेट कर रहा था कि अगर मार्केट एटलीस्ट 50% तक जाएगा तो मैं एंट्री करूंगा, और या नहीं तो यहाँ पे ये जो इम्बैलेंस एरिया था कम से कम मार्केट इसको फिल करे तो मैं यहाँ पे फिर नीचे का एंट्री करूंगा। बट मार्केट में क्या हुआ कि मार्केट इस जगह पे आया ही नहीं। अब मैं इस जगह का क्यों वेट कर रहा था, इस जगह का वेट करने का रीजन था कि जो हमारा इम्पल्स है, देखो ये जो हमारा, अगर मैं इसको हाई को कंसिडर करके ही अगर मैं यहाँ पे इम्पल्स लगाऊं ना, देखो अगर मैं यहाँ पे भी इम्पल्स लगाऊंगा तो मार्केट 50% के लेवल को टच नहीं किया है, और मैं चाहता था कि एटलीस्ट इस कैंडल के इम्बैलेंस को मार्केट फिल करे, उसके बाद मैं यहाँ पे पुट का एंट्री करूंगा। बट यहाँ पे मार्केट ने मेरे लेवल को टच नहीं किया तो मैं यहाँ पे एंट्री नहीं लिया। लेकिन फिर मैंने क्या देखा कि मार्केट फिर यहाँ से एक छोटा सा इम्पल्स आया, इसका एक करेक्शन मिला, तो ये जो करेक्शन आया मैंने यहाँ पे फिर एक पुट का एंट्री लिया था। ठीक, अब यहाँ पे पुट का एंट्री क्यों लेना था, क्योंकि आप जब चार्ट का बिहेवियर देखोगे ना तो आपको समझ आएगा। देखो मार्केट नीचे आया, मार्केट ने लो बनाया, फिर मार्केट ऊपर गया।
फिर यहाँ से जब मार्केट नीचे की तरफ आया, ये लो बनाया, फिर यहाँ से ऊपर, तो ये जो लो था फिर अगेन यहाँ पे ब्रेक हो गया, ठीक। मार्केट क्या किया, वापस से नीचे की तरफ आया और इस रिट्रेसमेंट पे ऑलरेडी मार्केट वीक है, नीचे की तरफ ही जा रहा, तो मेरा ज्यादा ट्रेड उसी के हिसाब से नीचे का ही बनेगा, ऊपर का तो कोई चांसेस ही नहीं बनता यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने क्या किया था, सिंपल सा फिबोनाची को लगाया था, ठीक। तो मैंने क्या किया, इस इंपल्स के हाई से इस इंपल्स के लो तक मैंने फिबोनाची को लगाया। अब जैसे देखा मार्केट 50-60 के अंडर गया, यहाँ से ऊपर से रिजेक्शन भी इसको मिला था, एग्जैक्टली मैंने यहाँ पे पुट का एंट्री बनाया, ठीक। यहाँ पे जैसे मैंने पुट का एंट्री लिया, उसके बाद देखोगे तो मार्केट लगातार नीचे की तरफ आया और मैंने I think यहाँ पे कुछ क्वांटिटी बुक किया और लास्ट मैंने यहाँ पे अपना प्रॉफिट को बुक कर लिया था, क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम पे ये हमारा एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, उसको मैंने ऑलरेडी मार्क करके रखा था। तो यहाँ पे जो 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे मेरा पहला ट्रेड था ना, वो इस तरीके से ट्रेड प्लान था मेरा, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ये जो मेरा पहला ट्रेड था वो यहाँ पे था, ठीक। तो यहाँ पे मेरा एक सिंपल सा ट्रेड था इस तरीके का सा, और स्टॉप लॉस इसमें बहुत छोटा सा था, बस इसके हाई का हम यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाएंगे 17-18 पॉइंट का। तो यहाँ पे अगर मैं स्टॉप लॉस इसके ऊपर भी रखूँ ना, फिर भी मुझे कोई इशू नहीं है, क्योंकि टारगेट उस हिसाब से मेरा ज़्यादा बड़ा था। तो ये वाला ट्रेड मेरा सक्सेसफुल रहा और ट्रेड जब सक्सेसफुल हो गया, इसमें जो भी मेरे को प्रॉफिट हुआ वो करने के बाद मैंने ग्रुप में इसका स्क्रीनशॉट भी डाल दिया था उसी वक्त, ठीक है। तो I think ये वाला ट्रेड या ये वाला ट्रेड जो ट्रेड था ना, इसमें मेरे को एक प्रॉफिट हुआ, ओके। उसके बाद जो मैंने दूसरा ट्रेड किया, अब दूसरा ट्रेड मैंने प्रॉपर 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे एंट्री किया। उसके बाद मार्केट को मैंने वेट करके देखा, ठीक है। अगला ट्रेड जो मेरा बना ना, वो एग्जैक्टली इस जगह पे बना। फिर यहाँ से मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ गया। मार्केट का ट्रेंड क्या था, इतना बड़ा गैप डाउन था, तो कॉल का तो बहुत कम चांसेस बनता है, ठीक है। तो मैंने ट्राई किया था आज कि ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड जो भी करूँ ना, वो पुट साइड का करूँ और ज़्यादा ट्रेड भी नहीं करना था। तो दूसरा ट्रेड मेरे को एक बहुत परफेक्ट ट्रेड मिला। अब वो ट्रेड कैसे मिला वो देखो, ये हमारा प्रॉपर एक इंपल्स बना, ठीक है, और इसका एक रिट्रेसमेंट बना। तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको क्या सिखाया, जब कभी ये मार्केट गोल्डन जोन के अंदर एंटर करता है तो वहां से मार्केट रिवर्स करता है। तो मैंने क्या किया, इस टॉप से लेकर एग्जैक्टली इस बॉटम तक फिबोनाची को सेट कर दिया था। अब जैसे मैंने सेट किया तो 50% के लेवल पे जब आप देखोगे ना, ये जो 50 से लेकर 60 के बीच का एरिया है, जब कभी भी इसमें जाता है तभी मैं एंट्री करूंगा रिवर्सल का। तो यहाँ पे मैंने देखा कि ये कैंडल प्रॉपर इसको ब्रेक कर दिया 50 के लेवल को एक स्ट्रॉन्ग से, तो यहाँ पे मेरे को उतना कॉन्फिडेंस नहीं आया। लेकिन जैसे देखा कि फिर यहाँ से तो मैं सोचा क्या कि यहाँ पे एक पुट का एंट्री बनाता हूँ बस छोटा सा स्टॉप लॉस के साथ, और जो पहला प्रॉफिट था उसका 50% ही मैं स्टॉप लॉस वहां पे कंसिडर करने वाला था, ठीक है। उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे एग्जैक्टली पुट का एंट्री मारा और 3 कैंडल पे ही मेरे को यहाँ पे प्रॉफिट हो गया और मैंने यहाँ पे अपना प्रॉफिट को बुक किया था। अब यहाँ पे मैंने प्रॉफिट को क्यों बुक किया, इसका भी लॉजिक है। इसका लॉजिक क्या है कि ये इंपल्स जो हमारा है ना, इसका जब रिट्रेसमेंट लगाएंगे तो यहाँ पे 50% का लेवल आ रहा था, तो उसको मैं एज अ टारगेट लिया। अब मैं ये पूरे मूव को कैप्चर नहीं कर सकता हूँ, मैं खुद बोल रहा हूँ कि मैं कैप्चर नहीं कर सकता हूँ। अगर आप लोग कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, बट हम नहीं कर सकते ऐसे मूव को कैप्चर। मैंने यहाँ पे सिंपल सा, जैसे मार्केट यहाँ से 3 कैंडल में लगातार नीचे की तरफ फॉल किया, 50% के लेवल को मार्केट ने टच किया, मैंने यहाँ पे अपना प्रॉफिट को बुक कर लिया। तो यहाँ पे लॉजिक क्या समझ आया कि जैसे मार्केट गोल्डन जोन के अंदर एंटर किया, यहाँ पे मैंने पुट का एंट्री बनाया था, स्टॉप लॉस ऊपर का, 4 कैंडल में मेरा यहाँ पे प्रॉफिट बुक। देखोगे तो ये अप्रॉक्स 100 पॉइंट से ज्यादा का टारगेट है, आपको मैं दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे देख लो।
ठीक है, 122 पॉइंट का, ठीक है। तो अगर यहाँ पे 122 पॉइंट हमारे प्रॉपर लेवल के हिसाब से जो हमारा लॉजिक है उसके हिसाब से यहाँ पे एंट्री मिल रहा है, तो ये एक बहुत परफेक्ट ट्रेड है, ठीक है। अगला ट्रेड फिर देखोगे तो यहाँ पे मैंने टोटल 2 ट्रेड किए थे और टोटल प्रॉफिट यहाँ पे आपको दिख रहा है 2494 रुपीज, ठीक है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पे अपना ट्रेड प्लान करना होता है, ज्यादा हमें एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है, सिंपल रखना है मार्केट को। अब यहाँ पे लोग पूरे पैसे से शॉर्ट ही कर देंगे या बहुत उल्टा फुल्टा ट्रेड करेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो भी मूव मिल रहा है वो हमें मिल जाए, वो कैप्चर कर लो, बट ऐसे एक्चुअली मार्केट नहीं होता। जो आप कर रहे हो वो नेक ट्रेडिंग है। हमें हमेशा मार्केट में एक सेटअप पे एंट्री करना है, आंख बंद करके कहीं पे भी कूद नहीं जाना है मार्केट में, ठीक है। प्रॉपर एक सेटअप बनाओ, लॉजिक बनाओ, उस लॉजिक पे कंसिस्टेंसी के साथ ट्रेड में एंट्री और एग्जिट करो, प्रॉपर टारगेट और स्टॉप लॉस के साथ, तभी जाकर at the end of the month आपको रिजल्ट दिखेगा, अदरवाइज आपको रिजल्ट कभी भी नहीं दिखेगा। 5-6 ट्रेड में आपको कभी कभी प्रॉफिट हो जाएंगे, फिर बहुत बड़े लॉस हो जाएंगे। तो उस तरीके से हमें ट्रेड अपना प्लान यहाँ पे नहीं करना है। अगर मैं आपको दिखाऊं, जस्ट अ सेकेंड, मैं आपको एक बार अपना कंसोल लॉग इन करके दिखाता हूँ, एक मिनट दो मुझे, ठीक है, मैं आपको कुछ ही दिन का दिखाता हूँ, ठीक है। ठीक है, आप यहाँ पे देखो ये लोडिंग हो रहा है, तो आपको यहाँ पे दिखेगा लास्ट के 1 वीक में टोटल कितने प्रॉफिट हुए हैं, बट ये अभी लोड ही नहीं हो रहा है, प्लीज वेट, कुछ एरर आ रहा है, ठीक है। क्योंकि देखो अभी ये टाइम कितना हो रहा है, 11:44 हो रहा है, मैं रात में ये वीडियो बना रहा हूँ, तो इस वजह से ये जो है ना लोडिंग नहीं हो पा रहा, ठीक है। मे बी इसका सर्वर अभी डाउन होगा, सही से चल नहीं पा रहा। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो जब बनाऊंगा ना कल का ट्रेड दिखाकर, तो उसमें मैं आप लोगों को दिखा दूंगा, ओके, कोई इशू नहीं है। बट अभी आप इस चीज़ को समझो कि मैंने यहाँ पे क्या ट्रेड सोचकर एंट्री किया और क्या सोचकर मैंने यहाँ पे एग्जिट किया, ठीक है। I hope अभी आपको ये चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो अभी फिर से हम लोग क्या करेंगे, इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों में जो भी ट्रेड सीखना चाहते हैं, ट्रेड करना चाहते हैं उस तरीके से, ताकि आप लोगों को सही चीज़ों का नॉलेज मिले, ठीक है। क्योंकि ऐसे बहुत सारी चीज़ें आपको लाखों करोड़ों में लोग सिखाने के लिए बैठे हुए हैं, बट क्या वो एग्जैक्टली सीखने के बाद आपको प्रॉफिट हो रहा है या नहीं हो रहा, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जो चीज़ें से आपको प्रॉफिट हो रहा है आप उसको फॉलो करो और उसको कंसिस्टेंसी के साथ फॉलो करते जाओ, और कुछ नहीं करना है। 1-2 दिन से हमें रिजल्ट नहीं दिखता है, ठीक है। बाकी आप लोगों को अगर ये पूरा चीज़ डिटेल में सीखना है, जो भी मैंने यहाँ पे फिबोनाची वगैरह लगाया था, अगर आपको वो डिटेल में सीखना है तो हमारा प्रॉपर स्टॉक मार्केट का क्रैश कोर्स होता है, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, जिसके लिए आपको कोई भी पैसे पे नहीं करने होते, जो कि हमारा कल से या परसों से वो स्टार्ट होगा। पास्ट वाला बैच जो हमारा कंप्लीट नहीं हुआ था उसको हम लोग पहले कंप्लीट करेंगे। तो उसको ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, और या नहीं तो टेलीग्राम का चैनल भी है उस पर भी ज्वाइन कर लीजिए, ताकि जैसे ही मैं क्लास स्टार्ट करूँ तो उसका गूगल मीट का जब लिंक डालूंगा तो आप उसको क्लिक करके उस पर ज्वाइन कर सकते हो लाइव क्लासेस को, वहाँ पे अपने सारे डाउट्स को भी क्लियर कर सकते हो, ठीक है। I hope अभी आप लोगों को सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।